Good morning. आज हम देख रहे हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के कुछ स्पेशल टाइप के क्वेश्चन। कई बार आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन मिलता है कि एक हीटिंग एलिमेंट है, उसके n equal part किए गए, फिर उसमें से किसी एक पार्ट को उठाया, उसमें कितनी पावर जनरेट होगी as compare to original one. यहां पर मतलब देखो क्या है कि ये कोई हीटिंग एलिमेंट है, इस हीटिंग एलिमेंट जो पावर जनरेट करता है वो P है। अगर इसको V voltage पर लगाया जाता है, देखो ऐसा लगा दिया मैंने V voltage पर। अब मैंने क्या किया कि इसके n equal part किए, इसके n equal part किए और उसमें से किसी एक को मैंने लिया और अगेन मैंने क्या कर दिया, इसको V voltage से लगा दिया। तो नई पावर वर्सेस ओल्ड पावर का रेशियो बताओ, कैसे पार्ट किए मैंने, n equal parts. अब एक चीज आप यहां ध्यान से समझना कि यहां पर मैं सोर्स को चेंज नहीं कर रहा। देखो V volt की बैटरी से या सोर्स से मैंने लगाया और इधर भी V volt की बैटरी या सोर्स से ही मैं लगा रहा हूं। पावर का अगर मैं फॉर्मूला की बात करूं तो P equals to होता है एक फॉर्मूला I square R, एक फॉर्मूला होता है VI और एक फॉर्मूला होता है V square by R। यहां पर सबसे सही जो सूट करेगा फॉर्मूला वो P equals to V square by R करेगा, क्योंकि दोनों साइड वोल्टेज क्या है, कांस्टेंट है, लेकिन कॉइल को छोटा बड़ा करने से उसका रेजिस्टेंस हम चेंज कर रहे हैं, तो रेजिस्टेंस से रिलेट करेंगे और सीधे पावर हमारी आ जाएगी। अब हम इसको देखते हैं कि रेजिस्टेंस से रिलेट करें तो करें कैसे। हमें पता है कि रेजिस्टेंस का एक फॉर्मूला होता है R equals to rho L by A। यहां पर A area of cross section है, मतलब वायर कितना मोटा है, रेजिस्टिविटी किस मटेरियल का बना हुआ है और उसकी लेंथ। अब क्योंकि जब वायर को आप कट करोगे तो कट करने से उसका मटेरियल नहीं चेंज हो जाएगा कि सिल्वर का वायर था कॉपर का हो गया, तो जब उसकी रेजिस्टिविटी चेंज नहीं हो रही तो ये हो गया कांस्टेंट। Then हम ये मान रहे हैं कि जिस वायर को आप ले रहे हो उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मतलब उसकी मोटाई सेम है सब जगह से, तो ये भी कांस्टेंट हो गया। तो मतलब रेजिस्टेंस किसके प्रोपोर्शनल टू हो गया, लेंथ के प्रोपोर्शनल हो गया। यानी कि जो सलूक लेंथ के साथ होगा वही सलूक रेजिस्टेंस के साथ होगा। अगर लेंथ को कम कर रहे हो तो रेजिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेंथ को कितने टाइम्स कम किया, मान लो इनिशियल जो लेंथ थी, इनिशियल लेंथ थी L, जिसकी वजह से इनिशियल रेजिस्टेंस आया R। अब क्या किया गया, फाइनल लेंथ कर दी, एन टाइप में एन हिस्सों में बांट रहे हो ना, तो L by N, तो न्यू रेजिस्टेंस या फाइनल रेजिस्टेंस वो भी कितना हो जाएगा, R by N। एक चीज जो ध्यान रखना है, इनिशियल वोल्टेज मतलब initial voltage equals to V, और फाइनल वोल्टेज भी कितना है, V। ये पूरा का पूरा जो वीडियो है इसी पे डिपेंड कर रहा है कि initial voltage equals to final voltage है। ये पढ़ के समझ के करना, कई बार इनिशियल करंट फाइनल करंट भी देते हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा, तो साइंस के स्टूडेंट हो ध्यान से समझ के करना, ये नहीं कि हर जगह कुछ भी लगाते चल रहे हैं। जब इनिशियल वोल्टेज फाइनल वोल्टेज के इक्वल है, अब मैं पावर निकालना चालू करता हूं। इनिशियल पावर निकालते हैं इसी फॉर्मूले से, क्योंकि वोल्टेज और रेजिस्टेंस हमें पता है। तो P initial is equal to V square by R, मान लो इसका रेजिस्टेंस R है, और P final is equal to again V square upon R by N, यानी कि N V square by R। अब आप देखो कि P initial को अगर मैं P बोल रहा हूं जो कि दिया हुआ है, V square by R को अगर मैं P बोलूं तो यहां पर V square by R दिखा आपको, तो ये हो जाएगा N times of P, मतलब P final जो बनेगी, P final equals to N types of P initial। कब होगा? सिर्फ और सिर्फ तब होगा जब आप वोल्टेज को क्या कर रहे हो, वोल्टेज इक्वल्स टू कांस्टेंट। मतलब जब भी आपको क्वेश्चन में देखने को मिले कि सोर्स का वोल्टेज कांस्टेंट रखा हुआ है और फिर कट कर रहे हो, तो हमेशा पावर इंक्रीज ही होगी, उतने टाइम्स इंक्रीज होगी जितने आपने पार्ट्स करे हैं। 3 पार्ट करें तो 3 टाइम, 4 पार्ट करें तो 4 टाइम, 10 पार्ट कर दिए तो 10 टाइम। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि जब हम इसको छोटा कर रहे हैं तो इसका रेजिस्टेंस कम कर रहे हैं, लेकिन उस रेजिस्टेंस को कम करने के साथ साथ हमने वोल्टेज को कम नहीं किया, वोल्टेज उतना ही है। तो जब इतना ज्यादा वोल्टेज इतने छोटे से हिस्से पे लगेगा तो करंट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, और उस करंट के ज्यादा बनने की वजह से H equals to I square R T में जब करंट इंक्रीज होगी तो हीट भी तो इंक्रीज होगी, इसलिए पावर भी क्या जनरेट होगी, ज्यादा। पहले के टाइम पे लोग हीटर पे खाना बनाया करते थे, एक ऐसा वायर घूमता हुआ रहता था, अगर मैं उसका टॉप व्यू बताऊं, ऐसा सा कुछ हीटर होता था पोर्सलिन का बना हुआ, और यहाँ पर ऐसे वायर उसमें घूमे हुए रहते थे। यूज करते करते अगर कुछ गिर जाता था तो वहां से वायर खराब हो जाता था। फिर वो क्या करते थे कि वायर को खींच के ऐसे बांध देते थे, जब वो ठंडा हो रहा है तब, गर्म में नहीं, तो वायर टाइम के साथ वायर छोटा होता चला जाता था। तो जब टाइम के साथ वायर छोटा होता चला जाता था तो ये बहुत ज्यादा हीट जनरेट करने लग जाता था। अब आप बोलोगे कि अच्छी बात है ज्यादा हीट जनरेट करना है तो, लेकिन ज्यादा हीट जनरेट करेगा तो चीजों को जला देगा वो, या फिर शॉर्ट सर्किट भी करा सकता है, इसलिए टाइम टू टाइम उसको रिप्लेस करना पड़ता था। और क्यों हीट वो ज्यादा जनरेट करता जाता था, क्योंकि जब उसकी लेंथ कम हो रही है तो उसका रेजिस्टेंस कम हो रहा है, लेकिन जो वोल्टेज आप लगा रहे हो वो तो कॉन्स्टेंटली 220 वोल्ट ही लगाते जा रहे हो हर बार। तो अब इसके करते हैं हम numerical. A heating element provides 10 watt power, हमने लिख लिया P initial जो है वो 10 watt है, ठीक है, at a particular voltage. Now this element is cut into 5 equal part, यहां पर n equals to जो है वो 5 है, 5 इक्वल पार्ट में आपने कट किया।
And one of the part is connected with same source. ये इंपॉर्टेंट बात है कि आप सोर्स को सेम रख रहे हो। मान लो पहले V volt था तो बाद में भी V volt है, और जब आप सोर्स सेम रखते हो उस कंडीशन में जब आप कट करते हो किसी भी वायर को, किसी भी हीटिंग एलिमेंट को, तो पावर बढ़ती ही बढ़ती है, क्योंकि जब आप किसी हीटिंग एलिमेंट को कट करोगे उसका रेजिस्टेंस कम होगा, लेकिन आपने वोल्टेज कम नहीं किया इस बार, आपने वोल्टेज उतना ही रहने दिया, तो करंट क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो सेम सोर्स है जब आप लगा रहे हो, then find the ratio of power dissipated by this new coil to the original. हमें पता है कि जब आप कट करते हो तो नई जो पावर होती है वो पुरानी पावर से n times होती है। किस केस में? जब आप एक बड़ा हीटिंग एलिमेंट लो, उसको कट करो, उसमें से एक हीटिंग एलिमेंट निकालो और दोनों को ही V volt पर लगा के रखो, उस केस में जो रेशियो बनता है दोनों का, अगर ये P power generate कर रहा है तो ये NP power generate कर रहा होगा। तो यहां पर क्या हुआ, पुराना वाला कितनी पावर जनरेट कर रहा था, 10 what of power generate कर रहा था, नया वाला कितना कर रहा है, 5 × 10, मतलब 50 what generate करेगा नया वाला। और अगर आपसे डायरेक्टली यहां पर सिर्फ रेशियो की ही बात हो रही है तो नए और पुराने में P new upon P initial या ओरिजिनल इक्वल्स टू 5:1, 5 गुना ज्यादा पावर ये जनरेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है heater coil is cut into two equal part. देखो इक्वल पार्ट वाली बात आ गई तो n equals to 2 आ गया यहाँ पर। And one of them is used in heater, दो में से किसी एक को यूज किया है, मतलब अगर हीटिंग एलिमेंट पहले L length वाला था तो अब जो हीटिंग एलिमेंट दो बचे वो L/2 और L/2 length के बचे। इसका रेजिस्टेंस अगर R था तो इसका रेजिस्टेंस R/2 और R/2 हो गया। पर हम इतना डीप में क्यों जा रहे हैं जब हमें पता है कि क्या दे रखा है, one of them is used in heater, the ratio of the heat produced by this half coil to that of original. तो इस हाफ कॉइल से कितनी हीट प्रोड्यूस होगी एज कंपेयर टू this, कब, जब वोल्टेज कांस्टेंट है। हमें कैसे पता, तो ध्यान रखना जब दिया नहीं गया हो, यहां पर नहीं दिया कि आपने वोल्टेज को ऑल्टर किया है, तो वोल्टेज क्या लेना है आपको, कांस्टेंट। और हमें पता है जब वोल्टेज कांस्टेंट रखते हैं और कॉइल को कट करते हैं तो एक्चुअली में जब कॉइल का रेजिस्टेंस कम होता है तो करंट बढ़ेगी, इसका मतलब पावर बढ़ जाती है। अगर इसकी पावर P है तो इसकी power n times of P, कितने पार्ट में डिवाइड किया, दो, यानी कि 2P हो जाएगा। तो नई पावर वर्सेस ओल्ड पावर का रेशियो आएगा 2:1। अब आप बोलोगे इतने सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं, यस, ऑप्शन कंफ्यूज करते हैं। अभी जब मैं आगे आपको वीडियो बताऊंगा और भी, तो उनमें ये भी रेशियो सही होंगे। तो अब जब इतना सारा मटेरियल हम पढ़ के जाते हैं ना एग्जाम में, तो कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए बार बार प्रैक्टिस करते रहना जरूरी है और इसीलिए ये वीडियोस हैं। तो make sure you subscribe the channel, bell icon जरूर दबाना। Thanks for watching.